हेलो फ्रेंड स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में काफी समय बाद में आप लोगों के लिए एक नए वीडियो लेका आप आ रहा हूँ क्योंकि मेरी ट्रेंग चल ले थी वन विवा की पिछले पांच मेनों से और उसमें प्राइवेसी रीजन की वज़े से मैं वहाँ पर कोई वीडियो सुट नहीं कर पा रहा था लेकिन फिलाल मैं फिर से अपने पुराने रेंज में जहां मेरी पोस्टिंग थी वहाँ पोस्ट दोस्तों यह है हमारे रेंज कारेरे की आपिस और वहाँ पे आप देखेंगे हम लोग के लिए आवास बना हुआ है और यह नरसरी है और नरसरी का कुछ हिसा यहां भी है और यह बगल से आप देखेंगे एक में रोट गया हुआ है इलाल मैं इस रोट का नाम नहीं बताए आप गेस करके बताएए कौन सा रोड है इसे चलके आपको नर्चरी के कुछ इससे भी दिखाते हैं इस तरफ आप देखेंगे ये बनरश्चक जोकी है अभी एक बन्रचक आवास बना हुआ है इसके बाद दोस्तों ये देखेंगे नर्चरी में ये कुछ पुरानी पौद थी जो बड़ी हो चुकी है लगबग दो धाई साल की पौद है और ये अमरूत की पौद है अदने के बाद के बाद आगे कुछ चोटे पौदे भी है जो एक बड़ी पौदे है ये जामा की पौदे और कुछ पौदे अभी आप देखेंगे ये जो थैलियों में अभी उसके पीश लगाये गए हैं तो उसमें से अंग्रन हो रहे हैं तो अगर इस नरसरी की कुछ basic details आपको पताएं तो इस नरसरी की जो जमीन है वो एक हेक्टियर में है और यहां पे एक लाग पाउदों की capacity है इनकी यहां पे देखबाल की जा सकती है अब जो पाउद देख रहे हैं यह सीसम की पाउद है यह लगबग एक वर्सी पाउद है तैयार हो चुकिया है यह बना हुआ है यह सिचाई के लिए फांटन सिस्टम है इसे देशी वासा में खवारा भी कहते हैं खवरे दारा इसकी सिचाई की जाती है कुछ इस तरह से हमाई नजरी का सिस्टम है एक बाप फिर मैं तो गुमा के नजरी का अभी आपको दिखा देखा क्याँ साथ आप रांटन सिस्टम है इस दो से आपको अब जो अब जो अब जो लगाए गए है यह ताबॉन की कटिंग है झाल झाल झाल